नमस्कार, मैं पूजा यादव और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV और लेकर हाजिर हूं आपके लिए देश प्रदेश की बड़ी खबरें। चलिए नजर डालते हैं ताजा हेडलाइंस पर। हरियाणा पंजाब के बाद अब चंडीगढ़ में 31 तक सिनेमा, क्लब और संस्थान बंद। कमलनाथ सरकार को 10 दिन की संजीवनी, शिवराज ने खटखटाया सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा। बुधवार से YesBank ग्राहकों के लिए शुरू हो जाएंगी सभी सुविधाएं। बंद होगी डेबिट क्रेडिट कार्ड की ऑनलाइन सुविधा। सत्यपाल मलिक का विवादास्पद बयान, बोले दारू पीते हैं कश्मीर के गवर्नर, नहीं होता है कोई काम। दिल्ली में 50 से ज्यादा लोगों के इकट्ठा होने पर लगी रोक, शाहीन बाग को लेकर भी उठे सवाल। अब खबरें विस्तार से। हरियाणा पंजाब के बाद अब चंडीगढ़ में भी सिनेमा, जिम, क्लब सभी संस्थान 31 मार्च तक बंद करने के आदेश दे दिए गए हैं। इन सभी की वजह से केवल एक ही दुनिया भर में दहशत बन चुका Coronavirus है। कमलनाथ सरकार की 10 दिन जीवन रेखा बढ़ गई है। कोरोना का हवाला देकर विधानसभा अध्यक्ष ने 26 मार्च तक के लिए कार्रवाई को स्थगित कर दिया है, यानी सोमवार को बहुमत परीक्षण नहीं हुआ। इससे पहले राज्यपाल लालजी टंडन पूरा अभिभाषण पढ़े बिना सदन से चले गए। उन्होंने कहा, सभी शांतिपूर्वक तरीके से अपने दायित्वों का पालन करें। YesBank के ग्राहकों के लिए राहत भरी खबर। YesBank ने ट्विटर कर जानकारी दी कि 18 मार्च शाम 6 बजे के बाद ग्राहक अपने खाते से सामान्य लेन देन कर सकेंगे। बैंक के खाता धारक सभी 1132 शाखाओं से लेन देन कर सकेंगे। अब तक डेबिट और क्रेडिट कार्ड जारी होते ही लोग उसका इस्तेमाल ऑनलाइन लेन देन के लिए कर सकते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के नए नियम के मुताबिक 16 मार्च 2020 से जारी होने वाले डेबिट और क्रेडिट कार्ड में ऑनलाइन लेन देन की सुविधा डिसेबल होगी। ग्राहकों को सुविधा दी जाएगी, लेकिन इस सुविधा को उन्हें अनेबल करना होगा। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने तक राज्य के राज्यपाल रहे और वर्तमान में गोवा के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने एक विवादित बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि गवर्नर का कोई काम नहीं होता है। कश्मीर के गवर्नर तो अक्सर दारू पीते हैं और बस गोल्फ खेलते हैं। गोवा के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने रविवार को अपने गृह जनपद बागपत में एक सभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा, बाकी जगह जो गवर्नर होते हैं वो आराम से रहते हैं, किसी झगड़े में नहीं पड़ते हैं। दिल्ली में कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए सोमवार को मुख्यमंत्री arvindkejriwal ने सभी जिलों के अधिकारियों को बैठक के लिए बुलाया। इस बैठक में मुख्यमंत्री arvindkejriwal ने एक बड़ा फैसला लिया है। उन्होंने दिल्ली में एक संस्थान पर 50 से ज्यादा लोगों के इकट्ठा होने पर रोक लगा दी है। अब तक के लिए इतना ही। फिर लौटूंगी आपके लिए देश प्रदेश की बड़ी खबरें लेकर, और तब तक के लिए देखते रहिए Arth Parkash TV.
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।